इंडियन सिनेमा में बड़े बजट में फिल्में बनाना अब आम बात हो चुकी है। मेकर्स अपनी फिल्मों को ग्रैंड बनाने के लिए पानी की तरह पैसा बहाते हैं। हाल ही के सालों में कुछ सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्में चौंका देने वाले प्रोडक्शन बजट पर बनी है, जैसे प्रभास, अमिताभ बच्चन, दीपिका पादुकोण और कमल हसन स्टारर Kalki two eight nine eight AD छह सौ करोड़ रुपए के बजट के साथ बनाई गई। वहीं जूनियर एनटीआर और रामचरण स्टारर आरआरआर 550 करोड़ के बजट में बनी, जबकि शाहरुख खान की ब्लॉकबस्टर फिल्म जवान की लागत तीन सौ करोड़ रुपए थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारतीय सिनेमा के सबसे महंगे सीन वाली फिल्म दिवाली के मौके पर रिलीज होने वाली है। इसके एक सीन के लिए मेकर्स ने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए हैं। चलिए जानते हैं आखिर कौन सी है ये फिल्म। भारतीय सिनेमा का सबसे महंगा फिल्म सीन रोहित शेट्टी के directional upcoming film Singham again का ग्रैंड क्लाइमैक्स सीक्वेंस बताया जा रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक रोहित शेट्टी निर्देशित इस फिल्म का बजट 250 करोड़ रुपए है और प्रोडक्शन लागत का 10% यानी कि लगभग 25 करोड़ रुपए फिल्म के क्लाइमैक्स के लिए अलॉट किए गए हैं। singham again के क्लाइमैक्स सीन में ajay devgan को डीसीपी बाजीराव सिंघम के रूप में देखा जाएगा। वहीं रणवीर सिंह एसीपी संग्राम भालेराव और सिम्बा के रूप में और अक्षय कुमार को डीसीपी वीर सूर्यवंशी के रूप में दिखाया जाएगा। तीनों ज्वाइंटली फिल्म में मेन खलनायक डेंजर लंका यानी कि अर्जुन कपूर से भिड़ेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक एक्शन सीक्वेंस हैदराबाद में शूट किया गया था और इसमें टाइगर श्रॉफ एसीपी सत्या के रूप में, दीपिका पादुकोण एसीपी शक्ति शेट्टी के रूप में और करीना कपूर खान अवनी कामत सिंघम के रूप में दिखाई देंगी। फिल्म को लेकर फैंस में काफी ज्यादा एक्साइटमेंट देखने को मिल रही है। ये फिल्म 1 नवंबर 2024 को सिनेमा हॉल्स में दस्तक देगी। वेल, आप singham again को देखने के लिए हैं कितने ज्यादा एक्साइटेड, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।